Hello friends, welcome to the Knowledge Race. Friends, ये Panchayat Raj System का लेक्चर सेकंड है और इस लेक्चर में हम एक और कमेटी के बारे में डिस्कस करेंगे। उस कमेटी की क्या रिकमेंडेशन रही और कहाँ से एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, उन सब चीज़ों को डिटेल में देखते हैं। इससे पहले कि जिन्होंने मेरा पहला लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ पहले जाके आप उस लेक्चर को देख लीजिएगा, जिसका लिंक मैं आई बटन में भी दे दूंगा और उसके साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा, और वहाँ से जाके उस लेक्चर को देख लीजिएगा। Lecture_1 जो है उसमें भी मैंने डिटेल में चीज़ों के बारे में बात की है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो Lecture_1 था फ्रेंड्स, उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत thank you बोलता हूँ, क्योंकि उसके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, व्यूज़ भी अच्छे रहे हैं, उसको आपने लाइक भी किया है, कमेंट्स भी किए। जब इस तरीके से आपका प्यार देखने को मिलता है तो एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी और भी बढ़ जाती है कि वो अच्छे से आपको मटेरियल जो है वो प्रोवाइड करे। तो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जल्दी से पहले हम ओवरव्यू ले लेते हैं पंचायत राज का और उसके बाद हम कमेटी के ऊपर आ जाते हैं। आज का जो लेक्चर है हमारा वो है हमारा Ashok Mehta Committee। इससे पहले जो लेक्चर था हमारा वो था बलवंत राय मेहता कमेटी, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उस लेक्चर को भी जाके देख लीजिएगा, वहाँ से भी क्वेश्चन आने के 100% चांसेस जो है वो बनते हैं। तो फ्रेंड्स पहले पंचायत राज का थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। Panchayat Raj System क्या होता है फ्रेंड्स? Panchayat Raj System जो है वो decentralisation of power at grass root level. तो पंचायती राज सिस्टम फ्रेंड्स देखो, हमारी जो पावर्स हैं वो दो तरीके से होती हैं। एक तो हमारी फ्रेंड्स वर्टिकल पावर शेयरिंग होती है और दूसरा हमारा जो है वो हॉरिजॉन्टल पावर शेयर होती है। वर्टिकल पावर शेयरिंग में क्या होता है फ्रेंड्स, जब हम ऊपर से लेके नीचे की ओर आते हैं, देखो सबसे टॉप पे हमारी क्या होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। उसके बाद हमारी सेकंड नंबर पे क्या होती है, वो स्टेट गवर्नमेंट होती है। और उसके बाद हमारी जो थर्ड नंबर पे आती है वो आती है friends Panchayati Raj system, that is the local self government democracy at the grass root level. और जब हम हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग को देखते हैं फ्रेंड्स, हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग में हमारा क्या आता है, गवर्नमेंट से के ऑर्गन आते हैं, जैसे हमारा लेजिस्लेचर है जहाँ पे हमारे लॉ जो है बनते हैं, जैसे पार्लियामेंट हो गया, जहाँ स्टेट लेजिस्लेचर हो गया, और दूसरा एग्जीक्यूटिव है और तीसरा जो हमारा जुडिशरी है। तो ये जो आते हैं एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, ये जो आते हैं फ्रेंड्स ये हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग में आते हैं। और वर्टिकल पावर शेयरिंग में हमारी जो आती है सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट, उसके बाद फिर आती है हमारी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। तो फ्रेंड पंचायती राज सिस्टम जो था वो 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो हुई थी 1992 में, तो इसमें इसको कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन मिली थी। अभी हम 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के ऊपर पहुंचे नहीं हैं, इससे पहले हम कमेटीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसे ही हम यहाँ पे पहुंचेंगे तो हम डिटेल इसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले जो है friends 73rd constitutional amendment act जो 1992 में हुआ, तो यहाँ पे सरकार अलग अलग जो गवर्नमेंट्स थी एट द सेंट्रल लेवल वो डिफरेंट कमेटीज़ को लेके आई थी। तो इससे पहले हमने पिछली कमेटी के बारे में पढ़ा था बलवंत राय मेहता कमेटी, जो हमारा फर्स्ट लेक्चर था, और आज जो लेक्चर सेकंड है इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Ashok Mehta committee. तो आइए फ्रेंड्स Ashok Mehta Committee की रिकमेंडेशन को देखते हैं। क्या थी Ashok Mehta Committee की रिकमेंडेशन, क्या जे इनकी रिकमेंडेशन को माना था, इम्प्लीमेंट भी हुई थी नहीं हुई थी, ईच एंड एवरी एस्पेक्ट को डिटेल में देखते हैं। फ्रेंड्स Ashok Mehta Committee जो थी वो लाई गई थी गवर्नमेंट के द्वारा 1977 में, और उस टाइम सेंटर में फ्रेंड्स किसकी गवर्नमेंट थी, जनता पार्टी की गवर्नमेंट थी, जनता गवर्नमेंट थी। और इनके मोरारजी देसाई जो थे उस टाइम के prime minister at the central level पे थे। इन्होंने क्या किया, एक कमेटी को अपॉइंट किया था। इससे पहले की जो कमेटी थी बलवंत राय मेहता कमेटी, वो नाइनटीन, 1957 में थी फ्रेंड्स। 1957 की जो कमेटी थी उसको हमने डिटेल में देख लिया है। अब हम देखते हैं 1977 की कमेटी जो थी Ashok Mehta Committee. अब अपॉइंट, इस कमेटी को अपॉइंट किया गया पं-, अ, committee on the Panchayat Raj institution under the chairmanship of Ashok Mehta. इस कमेटी के चेयरमैन कौन थे फ्रेंड्स, वो थे Ashok Mehta. It submitted its report in August 1978। Committee ने जो अपनी रिम-, रिपोर्ट थी वो सबमिट की थी फ्रेंड्स 1978 में। और इस कमेटी ने कितनी रिकमेंडेशन दी थी, 132 रिकमेंडेशन दी थी फ्रेंड्स। 132 रिकमेंडेशन को हम तो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो आने के जिनके चांसेस हैं एग्जाम में, तो उनके बारे में हम इस लेक्चर में जो है डिटेल में डिस्कस करते हैं। आप लेक्चर को एंड तक देखिएगा, अगर बीच में स्किप कर जाओगे तो बहुत से आपके कॉन्सेप्ट जो है वो छूट जाएंगे। अब इस कमेटी ने जो रिकमेंडेशन दी वो क्या था, revive and strengthen the declining Panchayat Raj system in the country. देखो 1957 में बलवंत राय मेहता कमेटी आई और 1959 में उस कमेटी में हमने पढ़ा था कि राजस्थान में नागौर डिस्ट्रिक्ट में जो थी पहली पंचायत को बना दिया गया था। उसके बाद फिर आंध्र प्रदेश ने अलग-अलग स्टेट्स ने उसको फॉलो किया, लेकिन 1977 आते आते फ्रेंड्स पंचायती राज सिस्टम जो है डगमगा गया था, वो इतना ज़्यादा अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रहा था। इसीलिए ये सरकार जो थी एक और कमेटी को लेके आई थी कि जो, अ, पंचायती राज सिस्टम में डिक्लाइन हो रहा है उसको किस तरीके से रिवाइव किया जाए, उसकी स्ट्रेंथ को बनाया जाए। अब इस कमेटी की जो मेन रिकमेंडेशन थी वो क्या थी, उनके बारे में हम देखते हैं। देखिए फ्रेंड, ये जो कमेटी थी इस कमेटी ने जो था three tier system of the Panchayat Raj system. Friends three tier system के अंदर हमने उसमें पढ़ा था, अ, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एंड जिला परिषद। इसके ऊपर मैंने डिटेल में जो है फ्रेंड्स उस लेक्चर में बताया हुआ, जो लेक्चर नंबर 1 है, अ, बलवंत राय मेहता कमेटी, आप उसको जाके देख लीजिएगा। उसका लिंक मैं आई बटन में भी दे दूंगा और इसके साथ ही नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा, आप उस लेक्चर को देख लीजिएगा। अब इस कमेटी ने क्या किया, थ्री टियर सिस्टम को फ्रेंड्स बदल दिया और क्या दिया, टू टियर सिस्टम का कॉन्सेप्ट इसने दिया। मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको पूछ सकते हैं कि थ्री टियर, अ, कमेटी जो थी कौन सी कमेटी थी जिसने थ्री टियर का कॉन्सेप्ट दिया था, रिकमेंडेशन दी थी, तो वो थी फ्रेंड्स बलवंत राय मेहता कमेटी। और टू टियर का जो कॉन्सेप्ट दिया था वो दिया था Ashok Mehta committee ने। इन्होंने क्या किया फ्रेंड्स, जिला परिषद एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल, एक इनका कंसेप्ट था कि जिला परिषद हो जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो और डिस्ट्रिक्ट लेवल के नीचे जो थे टू टियर, मतलब एक जिला परिषद के बारे में उन्होंने कहा और दूसरा मंडल पंचायत के बारे में उन्होंने कहा। जिला परिषद डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगी, एक बॉडी जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगी और उसके नीचे जो है वो मंडल पंचायत होगी। मंडल पंचायत का मतलब होता है फ्रेंड्स ग्रुप ऑफ विलेजेस, यानी बहुत सारे विलेजेस मिलके क्या बनाएंगे, एक मंडल पंचायत बनाएंगे। तो उस मंडल पंचायत की पॉपुलेशन उन्होंने डिस्क्राइब कर दी थी, उस मंडल पंचायत की पॉपुलेशन कितनी होनी चाहिए, फिफ्टीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड होनी चाहिए। तो ये भी आपके लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि फिफ्टीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड जो, अ, मंडल पंचायत की जो, अ, पॉपुलेशन को डिस्क्राइब किया था, रिकमेंडेशन दी थी, वो कौन सी कमेटी थी, वो थी फ्रेंड्स Ashok Mehta Committee। पहला इनका ये पॉइंट है कि थ्री टियर, अ, को इन्होंने रिप्लेस कर दिया इस कमेटी की रिकमेंडेशन ने टू टियर में, एक था जिला परिषद, दूसरा आ गया मंडल पंचायत। और दूसरी जो रिकमेंडेशन थी वो थी जिला परिषद क्या होगी, वो एग्जीक्यूटिव बॉडी होगी फ्रेंड्स। जितनी भी पंचायत के अंडर जो है डेवलपमेंट के जो भी पॉलिसीज प्रोग्राम्स इंप्लीमेंट होंगे तो वो सारे के सारे उसको एग्जीक्यूट कौन करेगा, जिला परिषद करेगा। जिला परिषद जो है वो एग्जीक्यूटिव बॉडी होगी और इस एग्जीक्यूटिव के बॉडी के साथ देखिए फ्रेंड्स बलवंत राय मेहता में कुछ और था, आप उसको जाके देख लीजिएगा लेक्चर को, वहाँ पे एग्जीक्यूटिव बॉडी जो थी वो जे नहीं थी, वो दूसरी थी। तो अगर आपको ज़्यादा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि उस कमेटी की रिकमेंडेशन में एग्जीक्यूटिव बॉडी कौन सी थी, जिला परिषद था, पंचायत समिति थी, ग्राम पंचायत थी, क्या था वो आप मुझे बताइएगा। उसके बाद and made responsible for planning at the district level, district level पे जो भी प्लानिंग बनेगी वो प्लानिंग कौन बनाएगा, जिला परिषद ही बनाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स जो थर्ड रिकमेंडेशन थी इस कमेटी की वो थी there should be an official participation of the political parties at all level of the panchayat election. देखियो फ्रेंड, यहाँ पे अभी जो हमारा बीडीसी के चेयरमैन के जो इलेक्शन हुई है जम्मू और कश्मीर में, वो अभी पार्टी बेसिस हुई है। पहली बार बीडीसी की यहाँ पे इलेक्शन हुई है और पार्टी बेसिस हुई है, पहले ऐसा नहीं होता। अभी तक जो पंचायत हैं पॉलिटिकल पार्टी ऑफिशियली ऐसे तो कोई भी उसकी आइडियोलॉजी किसी ना किसी से, कोई सरपंच है पंच है तो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से तो वो उसकी आइडियोलॉजी मैच करेगी, लेकिन ऑफिशियली कोई भी पार्टी जो है टिकट नहीं देती है कि आप मेरी टिकट से जो है इलेक्शन लड़ो, मेरी टिकट से इलेक्शन लड़ो। तो ये जो Ashok Mehta Committee की रिकमेंडेशन थी, इन्होंने ये भी कहा था कि ऑफिशियली जो है वो पार्टिसिपेशन होनी चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ की, जितने भी लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो इलेक्शन होती है, चाहे इसके साथ ही जो है पंचायत ले-, मंडल पंचायत लेवल पे जो होगी, तो वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी जो है ऑफिशियली वहाँ पे अपना पार्टिसिपेशन देंगी। तो इसके बाद फोर्थ जो इनकी रिकमेंडेशन थी फ्रेंड्स वो था पंचायत राज इंस्टीट्यूशन जो है वो should have compulsory power of taxation. Panchayat के पास क्या होगा, पावर जो रहेगी टैक्स लगाने की पावर रहेगी, और ये जो टैक्स होगा जो पंचायतें लगाएंगी वो पंचायत से कलेक्ट करेंगे और अपना, अपना जो है रेवेन्यू जनरेट करेंगे। उस रेवेन्यू से क्या होगा, उस पार्टिकुलर, पंचायत जहाँ पे उस पंचायत की यूरिसडिक्शन जिस एरिया तक आती है तो वहाँ पे वो डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो चलाएंगी। तो ये भी इनकी एक रिकमेंडेशन थी कि पंचायत के पास जो है कंपलसरी पावर ऑफ टैक्सेशन होनी चाहिए। उसके बाद जो है इनकी नेक्स्ट जो थी, there should be regular social audit by the district agency. देखो फ्रेंड्स, पंचायत के पास जो पैसा आता है, एक तो उन्होंने कहा कि पंचायत जो है खुद का रेवेन्यू जनरेट करें, टैक्स लगाएं, और इसके साथ साथ जो स्टेट जो है, देखो स्टेट फाइनेंस कमीशन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा स्टेट के रेवेन्यू को, जो आगे हम फाइनेंस कमीशन के बारे में भी पढ़ेंगे जो अगले लेक्चर में, इसमें वो उसके बारे में डिस्कस नहीं करूंगा इतना। लेकिन ये है कि वो फाइनेंस कमीशन जो है स्टेट लेवल पे जो होगा वो स्टेट का जो रेवेन्यू होगा उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा पंचायत के अंडर। अब जो है जो भी रेवेन्यू वहाँ पे आएगा तो डिस्ट्रिक्ट जो बॉडी है वो उसका ऑडिट करवाएगी कि जो पैसा आया है पंचायत की डेवलपमेंट के लिए वो पैसा कहाँ पे जो है खर्च हुआ है और क्या वो सही जगह लगा भी है कि नहीं लगा है। इसके ऊपर क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट के पास जो पैसा आएगा, अब डिस्ट्रिक्ट जो पंचायत को देंगी तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बॉडी उसका ऑडिट करेगी, और जो पैसा डिस्ट्रिक्ट के पास आएगा उसको ऑडिट करने के लिए committee of legislator to check whether the funds allocated to for social and economic groups are actually spent on them. अब एक दूसरी कमेटी होगी लेजिस्लेटर लेवल, लेजिस्लेटर फ्रेंड्स देखो एक स्टेट लेवल पे कमेटी होगी, वो क्या करेगी, डिस्ट्रिक्ट्स को जो है चेक करेगी। अब हमारे जो यहाँ पे हम जो एमएलए चुन के भेजते हैं, जब असेंबली बनती है तो वहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनते हैं, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर ही जो है एक कमेटी बनाई जाएगी, कमेटी ऑफ लेजिस्लेटर, यानी उन्हीं एमएलए की जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होंगे वहाँ से बनाई जाएगी, और वो क्या करेगी, डिस्ट्रिक्ट को जो पैसा गया है उसको क्या करेगी, ऑडिट करवाएगी। नेक्स्ट जो आता है, state government should not supersede the Panchayat Raj institution. देखो फ्रेंड्स, किसी भी वजह से पंचायत जो अपना कंप्लीट पाँच साल का ड्यूरेशन पूरा नहीं कर पाती हैं, या किसी पंच किसी सरपंच की डेथ हो जाती है, वैकेंसी खाली हो जाती है, तो पंचायत की इलेक्शन के लिए सिक्स मंथ के अंदर जो है उसको फिर से जो है इलेक्शन करवा के उस वैकेंसी को जो है फिल करना होगा, चाहे वो सरपंच की है, पंच की है, या पूरी पंचायत ही रिजॉल्व हुई है तो उसको जो है फिल करना होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ एक है, आप उसको नोट डाउन कर लीजिएगा। देखो यहाँ पे क्या होता है, जब हम स्टेट की इलेक्शन होती है, असेंबली की इलेक्शन होती है, पार्लियामेंट की इलेक्शन होती है, जब भी डिजॉल्व हो जाती है असेंबली या पार्लियामेंट डिजॉल्व हो जाती है, तो जब भी न्यू सरकार चुन के आती है वो अपना पूरा समय जो है पूरा करती है, जैसे पाँच साल के लिए वो आगे एक्सटेंड हो जाएगा। अब ये मैटर नहीं करेगा कि जो पिछली सरकार है उसने साल जो है रूल किया है, दो साल किया है, चार साल किया है, वो मैटर नहीं करेगा। जब वो नई सरकार चुन के आएगी तो वो कंटिन्यू अपना जो है पाँच साल आगे पूरे करेगी। लेकिन ये फ्रेंड्स यहाँ पे पंचायत में ऐसा नहीं होता है, ये नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में जैसा पूछ सकते हैं।
कि ऐसा नहीं होगा। देखिए पंचायत एक बनी और वो तीन साल में या चार साल में क्या हो गया, डिजॉल्व हो गई, जहाँ उसने दो ही साल पूरे किए, छः महीने एक साल पूरा किया। अब जो नई पंचायत चुन के आएगी ना, जो भी सरपंच पंच चुन के आएगा, जो रिमेनिंग पाँच साल का बचा हुआ पीरियड है, मान लो कि पिछली पंचायत ने अगर तीन साल काम कर लिया है, डिजॉल्व हो गई है, या किसी सरपंच पंच ने जो है लिया है, तो आगे वाला जो ड्यूरेशन बचेगा ना दो साल का, तो उसके लिए ही वो पार्टिकुलर इलेक्शन होगी और वो दो साल का ड्यूरेशन पूरा करके नेक्स्ट फिर से इलेक्शन होगी। अब पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर में ऐसा नहीं होता। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे और याद रखने वाली है, अगर पंचायत का ड्यूरेशन सिक्स मंथ से कम बचा है, मान लो कि पाँच साल का ड्यूरेशन था, चार साल और फोर ईयर सिक्स मंथ जो पंचायत ने पूरे कर दिया, तो सिक्स फोर ईयर सेवन मंथ उसने पूरे कर लिए, तो अभी फाइव मंथ ही बचे हैं, तो उस फाइव मंथ के लिए पंचायत जो है वो चुन के नहीं आएगी। अब वो नई पंचायत जो आएगी वो आगे वाला अपना पूरा पाँच साल पूरे करेगी। तो ये आप नोट डाउन कर लेना। तो ये जो है कहा गया है कि स्टेट जो है उसको एक्सटेंड नहीं करेगी, छः महीने के बीच जो इलेक्शन करवा के नई पंचायत को बना देगी। नेक्स्ट जो है Nyaya panchayat should be kept as separate body. देखो फ्रेंड्स, न्याय का मतलब होता है कि आपको जस्टिस प्रोवाइड करना। अब जस्टिस प्रोवाइड कौन करता है? जुडिशरी करती है। तो पंचायत के अंदर भी क्या होगा, एक न्याय, न्याय मतलब एक जुडिशियल बॉडी होगी जो क्या करेगी, छोटे मोटे जो भी कॉन्फ्लिक्ट पंचायत के अंदर होते हैं तो उस पंचायत के अंदर ही उन कॉन्फ्लिक्ट्स को क्या करेगी, सुलझा देगी। और इसको चलाने के लिए क्या करेगी, from the development of panchayat this should be presided over by a. अब जो सेपरेट बॉडी होगी डेवलपमेंट पंचायत से, पंचायत से एक अलग से बॉडी होगी, एक मान लो एक छोटी सी अब जुडिशियर जुडिशरी मान लो वो रहेगी जिसको प्रेसाइड कौन करेगा, एक क्वालिफाइड जज जो है वो करेगा। फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है इस कमेटी की, Ashok Mehta Committee की। उसके बाद क्या होता है, एट्थ जो रिकमेंडेशन है, the chief electoral officer of state consulting with the chief election commissioners should organized and conduct the panchayat election. क्या होगा, अब देखो फ्रेंड्स दो तरीके की यहाँ पे भी आपके लिए जनरल नॉलेज के लिए और इस एग्जाम के लिए भी जो जरूरी है। अब पंचायत और म्यूनसिपलिटीज़ के जो इलेक्शन होती है फ्रेंड्स, वो कौन करता है, state election commissioner, state election commission जो है वो करता है। और जो सेंट्रल लेवल पे होती है, जैसे प्रेसिडेंट की होगी, वाइस प्रेसिडेंट की होगी, और उसके साथ जो पार्लियामेंट की इलेक्शन होगी, लोकसभा और राज्यसभा की इलेक्शन हो गई, तो ये जो और इसके साथ ही स्टेट लेजिस्लेचर की जो इलेक्शन होती है, स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर हमारे जो है लेजिस्लेटिव असेंबली भी आती है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी आती है। और कई स्टेट्स में सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली ही है, काउंसिल तो नहीं है। जैसे जम्मू एंड कश्मीर में भी अभी काउंसिल को ख़त्म कर दिया गया और सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली ही बची है। तो ये जो है वो सेंट्रल लेवल पे इलेक्शन कमीशन जो है वो करता है, और स्टेट का जो इलेक्शन कमीशन है वो सिर्फ हमारी जो है दो तरीकों के इलेक्शन को ही करेगा। एक स्टेट में जो हमारी म्यूनसिपैलिटीज़ की होगी और पंचायत की होगी, तो ये ये करवाएगा। नेक्स्ट जो रिकमेंडेशन है वो है friends, development function should be transfer to the जिला परिषद। जितने भी डेवलपमेंट फंक्शन होंगे वो जिला परिषद यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो बॉडी होगी उसको ट्रांसफर कर दिए जाएंगे वो। और and all development staff should work under its control and supervision. और जितना पंचायत के अंदर जो है, जहाँ इस पंचायती राज के अंदर जो भी स्टाफ जो काम करेगा उसके ऊपर सुपरविजन किसकी होगी, जिला परिषद की होगी। नेक्स्ट जो है friends, minister for Panchayat Raj should be appointed in the state council of ministers. अब जो स्टेट असेंबली है, यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, उन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में से एक मिनिस्टर पंचायती राज का भी होना जरूरी है, जो पूरा का पूरा Panchayat Raj System स्टेट के अंदर जो है कहाँ कहाँ से फंड्स ट्रांसफ़र करने हैं, कितना पैसा देना है और उनका जो ऑडिट वगैरह, मतलब पूरी की पूरी स्टेट लेवल पे जो है वो सुपरविजन वो करेगा। और मिनिस्टर जो है एक पंचायत राज का होना जरूरी है, ये भी इन्होंने कहा। और इनकी सीट्स एससी एंड एसटी के जो लिए जो सीट्स रिजर्व हैं वो भी कमेटी की रिकमेंडेशन की थी कि एससी और एसटी के लिए, शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट के लिए जो है रिजर्व कर दी जाए seats on the basis of their population. उस पंचायत के अंदर, उस एरिया के अंदर कितनी पॉपुलेशन है उसके हिसाब से उनकी जो है सीट्स को रिजर्व कर दिया जाए। उसके बाद constitutional recognition should be according to the Panchayat Raj institution and assurance of the continuous of functioning. Friends ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको ये डिफरेंट कमेटीज़ के अंदर देखने को भी मिलेगा ये कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात करते हैं। अब ये चीज़ जो है Ashok Mehta committee ने भी कही है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन, लेकिन फ्रेंड्स अगली स्लाइड के अंदर हम देखते हैं कि जब कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस मिला था कि नहीं मिला था, इसको थोड़ा सा मैं फिर से अगली स्लाइड देख के फिर से वापस आते हैं। तो due to the collapse of Janata government, friends Janata government जो है कोलैप्स हो गई थी सेंटर में, वो अपना कंप्लीट जो है टेन्योर नहीं पूरा कर पाई थी और कंप्लीशन से पहले ही वो टेन्योर खत्म करने से पहले ही जो है डिजॉल्व हो गई थी। तो Ashok Mehta committee की जो भी रिकमेंडेशन थी एट द सेंट्रल लेवल वो इम्प्लीमेंट नहीं हुई थी। Due to the collapse of Janata government before the completion of its term, no action could be taken on the recommendation of the Ashok Mehta committee at the central level. कोई भी Ashok Mehta committee की जो रिकमेंडेशन थी उसके ऊपर काम नहीं हुआ क्योंकि सेंटर में जो थी आ, सरकार ही गिर गई थी। अब नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, अब इस स्लाइड के ऊपर वापस में आते हैं कि जो जो ट्वेल्थ जो थी कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन की फ्रेंड्स बात की है, लेकिन यहाँ पे आपको एक याद रखना है कि मैंने बहुत सारे competitive exams को देखा है और उनकी जब ऑफिशियली की आती है तो उनको भी देखा है। इस आ, की जो थी एक ऑफिशियली जिसको माना जाता है कि constitutional status to the panchayat, वो कौन सी, बहुत बार क्वेश्चन भी आता है जी, तो वो कमेटी कौन सी थी, वो थी फ्रेंड्स, वो थी एल एम सिंघवी कमेटी, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस की बात की थी पंचायती राज सिस्टम को, और इन्हीं की कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर 73rd constitutional amendment लाया गया था 1992 में, जो Panchayat Raj System को 73rd अमेंडमेंट हुआ और उसके साथ हमारे ही कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है 11th शेड्यूल भी ऐड हो गया। तो ये जो है उनकी आपने अगर देखो यहाँ पे अगर आप ऐसा होता है कि क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन थी कि जो Panchayat Raj System को क्या होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनली रिकॉग्नाइज करना चाहिए। अगर एल एम सिंघवी वहाँ पे होगा तो आपने एल एम एल एम सिंघवी को ही आपने टिक करके आना है, क्योंकि इसी कमेटी की रिकमेंडेशन को जो है वो फॉलो किया जाता है। इनकी जो थी कोई भी रिकमेंडेशन जो है इम्प्लीमेंट नहीं हुई थी। फिलहाल इसके साथ ही कोई भी सेंट्रल लेवल पे एक्शन तो नहीं हुआ, लेकिन Ashok Mehta Committee की जो रिकमेंडेशन थी तीन स्टेटों ने इसके ऊपर काम भी किया। वो थी एक कर्नाटका थी फ्रेंड्स, वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश। ये भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। However the three states of Karnataka, West Bengal, Andhra Pradesh set up to revitalize the Panchayat Raj keeping in view some of the recommendation of Ashok Mehta Committee. तो इनकी रिकमेंडेशन को ही देखते हुए इन तीन स्टेटों ने जो है पंचायती राज सिस्टम को रिवाइव किया था और इनकी कुछ रिकमेंडेशन को फॉलो भी किया था। उम्मीद है कि आपको जो लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो। आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती जाएंगी। तो फ्रेंड्स हमारा जो अगला लेक्चर रहेगा वो रहेगा एल एम सिंघवी कमेटी के ऊपर। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस लेक्चर को मिस मत करना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार competitive exams में पूछे जाते हैं और अभी जो होने वाला एग्ज़ाम है उसमें भी पूछे जाएंगे, ऐसी प्रोबेबिलिटी बनती है। Thanks for watching.